नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
बोकारो में असामाजिक तत्वों ने मंदिर में की तोड़फोड़। बोकारो के माराफारी थाना इलाके के कसिया टाण मैदान स्थित मंदिर में असामाजिक तत्वों ने तोड़फोड़ की है। घटना को लेकर स्थानीय लोग आक्रोशित हो गए हैं। वहीं सूचना पर पहुँची पुलिस, डॉग स्क्वाड, एफएसएल और तकनीकी सेल की टीम के साथ मौके पर पहुँची और जाँच शुरू की है। जानकारी के अनुसार शनिवार की सुबह मैदान में सेना और पुलिस की बहाली की तैयारी करने वाले स्थानीय युवक दौड़ने निकले। उन्होंने देखा है कि मंदिर में शिवलिंग और हनुमान जी की प्रतिमा क्षतिग्रस्त है। शिवलिंग के पास त्रिशूल को फेंक दिया गया है। मंदिर में तोड़फोड़ की बात धीरे धीरे आसपास के इलाके में फैली तो काफ़ी संख्या में लोग वहां जमा हो गए। सूचना मिलने पर मुख्यालय DSP Mukesh Kumar, city DSP Kuldeep Kumar, यातायात डीएसपी पूनम मिंज समेत अन्य पुलिस अधिकारी मौके पर आए। बता दें, डॉग स्क्वाड की टीम को मौके पर बुलाया गया और खोजी कुत्ते कुछ खास नहीं कर पाए। फिंगरप्रिंट की टीम ने मौके पर जांच की और घटनास्थल से उंगलियों को निशान लिया। Jharkhand में कोरोना केस की संख्या 150 के पार। देश भर में बढ़ते कोविड संक्रमण के बीच Jharkhand में भी कोरोना के मामले तेजी से बढ़ने लगे हैं। दो से चार दिनों के अंदर ही Jharkhand में कोरोना के मामले 150 के पार हो गए। शुक्रवार को कोरोना के 26 नए मामले मिले हैं। बता दें, Jharkhand के स्वास्थ्य विभाग की ओर से शुक्रवार रात जारी आंकड़ों के मुताबिक 24 घंटे में राज्य में कोरोना के 26 नए मामलों की पुष्टि हुई है। हालांकि 24 घंटे के अंदर सात लोग कोरोना से रिकवर भी हुए हैं, जिसके बाद अब राज्य में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ इक्यावन है। cm Hemant का निर्देश, पैसा लगे तो लगने दे पर बिजली न हो कटौती। Jharkhand में बढ़ती गर्मी से लोग परेशान हैं। गर्मी के कारण राज्य में लगातार बिजली की मांग बढ़ती ही जा रही है। इसी बीच लोड शेडिंग कर बिजली आपूर्ति की जा रही है। मंगलवार से ही राज्य में लोड शेडिंग कर बिजली की आपूर्ति हो रही है। एक तरफ तापमान बढ़ रहा है, वहीं दूसरी तरफ लोड शेडिंग, जिससे लोग गर्मी से बेहाल हैं। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने इसे गंभीरता से लिया है और विभाग को बिजली कटौती नहीं करने का आदेश दिया। सबसे पहले सीएम Hemant सोरेन ने ऊर्जा सचिव अविनाश कुमार से बिजली संकट से संबंध में जानकारी ली। ऊर्जा सचिव ने बताया है कि बिजली की मांग बढ़ गई है, 300 से 400 मेगावाट तक अतिरिक्त बिजली की मांग हो गई है, इस कारण लोड शेडिंग करनी पड़ रही है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि बिजली की मांग बढ़ गई है तो बाहर से बिजली खरीद कर आपूर्ति करे। सीएम ने कहा है कि अगले तीन महीने की प्लानिंग के साथ 600 मेगावाट बिजली खरीदे। चतरा मुठभेड़ में शामिल 15 लाख के इनामी नक्सली इंदल गांझू ने किया सरेंडर। भाकपा माओवादी नक्सली संगठन के Jharkhand में regional committee member Indal Ganjhu ने सरेंडर कर दिया है। हालांकि पुलिस ने अभी इसकी आधिकारिक रूप से घोषणा नहीं की है।
जानकारी के अनुसार Jharkhand पुलिस की एक टीम ने इंदल से संगठन में शामिल नक्सलियों, हथियार और संगठन को सहायता पहुंचाने वाले लोगों के बारे में पूछताछ शुरू कर दी है। Jharkhand के विभिन्न जिलों को थाने में नक्सली इंदल गांझू के खिलाफ सौ से अधिक केस दर्ज हैं। पुलिस उनके खिलाफ दर्ज सभी केस की जानकारी भी इकट्ठा कर रही है। जल्द ही Jharkhand पुलिस के अधिकारी उसके सरेंडर करने के संबंध में विधिवत घोषणा कर सकते हैं। बोकारो जिला क्रिकेट संघ के पदाधिकारियों पर कसा शिकंजा। जिला और राज्य टीम की ओर से खेलने के नाम पर दूसरे राज्य के खिलाड़ियों से लाखों रुपए लेने का आरोप झेल रहे बोकारो जिला क्रिकेट संघ के पदाधिकारियों पर Jharkhand राज्य क्रिकेट संघ के शिकंजा कस दिया गया है। Jharkhand राज्य क्रिकेट संघ इस मामले की जांच करेगा। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार जेएससीए के तीन सदस्यीय कमेटी शनिवार को बोकारो पहुंचेगी और वहां बोकारो जिला क्रिकेट संघ के पदाधिकारियों और खिलाड़ियों से बात करके रिपोर्ट तैयार करेगी। कमेटी 10 दिन में रिपोर्ट जेएससीए को सौंपेगी। इसके बाद जेएससीए से संविधान के अनुरूप कार्रवाई की जाएगी। सूत्रों ने बताया है कि जेएससीए बोकारो प्रकरण पर काफ़ी गंभीर है। इस मामले को लेकर शुक्रवार को जेएससीए में हुई बैठक में कहा गया है कि अगर इस मामले में कोई दोषी पाया जाता है तो उस पर तत्काल कार्रवाई किया जाए। गर्मी ने बढ़ाई बिजली की मांग, 2800 मेगावाट डिमांड को पूरा करने में जुटा विभाग। गर्मी बढ़ते ही बिजली को लेकर हाहाकार मचना शुरू हो गया है। विभाग ने भी बिजली की बढ़ रही मांग को देखते हुए तैयारियां शुरू कर दी है। विभागीय अधिकारियों की माने तो राज्य भर में पिछले तीन दिनों से लगातार तापमान में हो रही वृद्धि की वजह से बिजली की मांग अट्ठाईस मेगावाट तक पहुंच गई है, जिसे पूरा करने के लिए सेंट्रल पूल से अतिरिक्त बिजली खरीद की जा रही है। बता दें, गर्मी बढ़ने के साथ Jharkhand में बिजली की डिमांड बढ़ गई है। डिमांड को पूरा करने में बिजली विभाग के पसीने छूट रहे हैं। हालात यह है कि पिछले तीन दिनों से लगातार तापमान में हो रही वृद्धि की वजह से बिजली की खपत अचानक बढ़ गई, जिसके कारण मांग के अनुरूप आपूर्ति करने में बाधा आ रही है। सामान्य दिनों में Jharkhand में प्रतिदिन करीब 2400 मेगावाट बिजली खपत होती है, मगर पिछले तीन दिनों में डिमांड 2800 मेगावाट से ऊपर पहुंच गया है। Jharkhand के सात जिलों के 24 प्रखंडों में चल रही high impact mega watershed योजना। ग्रामीण विकास विभाग की ओर से Jharkhand के सात जिलों में high impact mega watershed योजना शुरू की गई है। योजना का उद्देश्य ग्रामीण की आय को बढ़ाना है, साथ ही खेती के लिए जल प्रबंधन कर मिट्टी की नमी को बनाए रखना है ताकि खेती की बागवानी का कार्य बेहतर ढंग से हो सके। बता दें, राज्य के सात जिलों के 24 प्रखंडों में high impact mega watershed योजना शुरुआत की गई। इस योजना से किसानों को जबरदस्त लाभ होने वाला है। किसानों को खेती करने में सहूलियत हो, इसी उद्देश्य से इस योजना की शुरुआत किया गया है। इस योजना के तहत बेहतर जल प्रबंधन कर जमीन की नमी और गुणवत्ता को बढ़ाना है। इससे राज्य में कृषि और बागवानी के कार्यों को विस्तार दिया जा सकता है। Jharkhand के किसान अगर पारंपरिक खेती के साथ साथ खेती की नमी को बनाए रखेंगे और उसका उपयोग बागवानी में करेंगे तो किसानों की आय दोगुनी करने के लक्ष्य को पूरा करने में मदद मिलेगी।
आईएएस छवि रंजन से हो सकती है पूछताछ। जमीन घोटाला मामले में गिरफ्तार किए गए सात आरोपियों को चार दिनों के लिए ईडी की रिमांड पर दिया गया है। ईडी ने पाँच दिनों की रिमांड की मांग की थी, लेकिन ईडी के विशेष न्यायाधीश दिनेश कुमार की कोर्ट में सिर्फ चार दिनों की ही रिमांड दी। माना जा रहा है इनसे पूछताछ के बाद पूर्व डीसीआईएस अधिकारी छवि रंजन को भी ईडी अपने दफ्तर बुला सकती है। गिरफ्तार अंचल कर्मी और भूमाफियाओं ने छवि रंजन को लेकर कई जानकारियां ईडी को दी है। छवि रंजन के द्वारा Ranchi डीसी के कार्यालय के दौरान ही सेना की जमीन पर कब्जे की कोशिश शुरू हुई थी। इस पूरे मामले में तत्कालीन डीसी छवि रंजन की भूमिका बेहद संदिग्ध है। ईडी से मिली जानकारी के अनुसार बड़गाई सीओ मनोज कुमार ने इस संबंध में कई जानकारियां एजेंसी को दी है। बड़गाई सीओ के अनुसार सेना की कब्जे वाली जमीन प्रकरण में तत्कालीन डीसी छवि रंजन ने पूरे अंचल पर दबाव बनाया था। छवि रंजन के दबाव में ही सेना की जमीन मामले में कई बदलाव किए गए जो गलत थे। तीन दिवसीय मिथिला महोत्सव की हुई शुरुआत। राजधानी Ranchi के अरगोड़ा मैदान में Jharkhand मिथिला मंच के द्वारा तीन दिवसीय मिथिला महोत्सव का आयोजन किया गया। शुक्रवार को देर शाम विधायक सरजू राय और राज्यसभा सांसद महुआ मांझी ने तीन दिवसीय कार्यक्रम का उद्घाटन किया, जिसमें मिथिला समाज के सैकड़ों लोग मौजूद रहे। Jharkhand मिथिला मंच के वरिष्ठ सदस्य मनोज मिश्रा ने बताया है कि तीन दिवसीय मिथिला महोत्सव में मिथिला समाज के लोग अपनी संस्कृति और सभ्यता को दिखाएंगे। उन्होंने बताया है कि तीन दिवसीय इस महोत्सव में Ranchi के हरमू मैदान में लगे मेले में मिथिला समाज के लोग अपनी संस्कृति, परिधान, सभ्यता, भोजन एवं परंपराओं को दर्शाने का काम करेंगे। Jharkhand के सरकारी मध्य विद्यालयों में उनतीस सौ सैंतीस पद स्वीकृत, लेकिन सिर्फ बासठ में हेडमास्टर। Jharkhand के सरकारी मध्य विद्यालयों में हेडमास्टर के स्वीकृत पद उनतीस सौ सैंतीस हैं, लेकिन सिर्फ बासठ स्कूलों में ही हेडमास्टर हैं। आधे से अधिक मध्य विद्यालयों में हेडमास्टर नहीं है। जिन मध्य विद्यालय में हेडमास्टर नहीं है, उनमें किसी सीनियर शिक्षक को हेडमास्टर का प्रभार दिया गया है। वहीं टीचर ट्रांसफर पोर्टल के अनुसार तेईस में से चौदह जिलों में हेडमास्टर की संख्या शून्य है। बता दें, Jharkhand में कुल शिक्षकों की संख्या एक लाख पंद्रह हज़ार निन्यानवे है, जिनमें से रेगुलर इक्यावन हज़ार तीन सौ छब्बीस और para teacher तिरसठ हज़ार सात सौ तिहत्तर हैं। बाबूलाल मरांडी ने कहा, आईएएस छवि रंजन को जेल भेजे मुख्यमंत्री। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने सीएम Hemant सोरेन से आईएएस छवि रंजन को जेल भेजने की मांग की है। उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि Jharkhand में अब जो हो रहा है उसे लूट नहीं डकैती की श्रेणी में गिना जाए। देश की सुरक्षा में लगी सेना तक की जमीन बेचने वाले चार्जशीटेड Ranchi के पूर्व डीसी छवि रंजन के नेतृत्व में सत्ता संरक्षित गिरोह सरकारी जमीन भी बेचने की फिराक में था। इस पूरी डकैती के मास्टरमाइंड सरकारी पेड़ तक को बेच खाने वाले छवि रंजन हैं। उन्होंने कहा है कि सेना की जमीन हेरा फेरी कर देश से गद्दारी जैसा काम करने वाला ऐसा अफसर अब मुख्यमंत्री कठोर कार्रवाई करे, उन्हें जेल भेजकर नौकरी से बर्खास्त करने का प्रस्ताव केंद्र को भेजे।
रांची विश्वविद्यालय में छत्तीसवां दीक्षांत समारोह। रांची विश्वविद्यालय के छत्तीसवें दीक्षांत समारोह में कुल सतहत्तर विद्यार्थियों को गोल्ड मेडल दिया गया, जिनमें इक्यावन विषयवार मेडल शामिल हैं। तेरह मेडल बेस्ट व ओवरऑल टॉपर के लिए होंगे, वहीं तेरह मेडल व्यक्ति विशेष के नाम पर होंगे। मोराबादी के दीक्षांत मंडप में दो मई को आयोजित समारोह के मुख्य अतिथि राज्यपाल सह कुलाधिपति सीपी राधाकृष्णन होंगे। बता दें, रांची यूनिवर्सिटी के इस दीक्षांत समारोह में इस बार ओवरऑल बेस्ट मास्टर डिग्री का अवार्ड डोरंडा कॉलेज की जयश्री महतो व ओवरऑल बेस्ट ग्रेजुएट का अवार्ड निर्मला कॉलेज की सोनी कुमारी को मिलेगा। कुल सतहत्तर में पचास गोल्ड मेडल छात्राओं को मिलेगा। इस सत्र में Ranchi women's college, Marwari college और संत जेवियर्स कॉलेज ऑटोनोमस का दर्जा रहने के कारण शामिल नहीं हैं। देवघर में अवैध बालू ढुलाई के खिलाफ छापेमारी करने गए डीएमओ की पिटाई। जसीडीह के लालपुर गांव के समीप शुक्रवार को छापेमारी करने गए जिला खनन पदाधिकारी राजेश कुमार के साथ बालू माफियाओं ने गाली गलौज व मारपीट की है। साथ ही ट्रैक्टर से कुचलने का प्रयास भी किया गया। इस दौरान डीएमओ ने एक आरोपी फूलचंद्र राय को पकड़ लिया है और घटना की सूचना थाना को दी है। सूचना मिलते ही प्रभारी थानेदार एसआई जीशान अख्तर घटनास्थल पर पहुंचे व आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। एक ट्रैक्टर को भी जब्त कर लिया है। इस संबंध में डीएमओ ने जसीडीह थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। जालसाजों ने 1932 में ही पश्चिम बंगाल और बिहार का भोजपुर जिला बनवा दिया। सेना के कब्जे वाले जमीन के बरियातू स्थित 4.55 एकड़ जमीन व सदर थाना क्षेत्र में चेशायर होम रोड की एक एकड़ भूमि की अवैध खरीद बिक्री मामले की जांच कर रही ईडी ने एक बड़ा पर्दाफाश किया है। सेना की जिस जमीन को भूमि माफिया प्रदीप बागची ने असली रैयत बनकर कोलकाता के जगत बंधु की स्टेट प्राइवेट लिमिटेड के निदेशक दिलीप कुमार घोष को बेच दी थी, उसे गिरफ्तार कर लिया गया। ईडी ने जमीन के मूल कागजात व प्रदीप बागची के मूल कागजात की जब फॉरेंसिक जांच कराई तो मूल दस्तावेज में हेराफेरी पकड़ी गई। प्रदीप बागची ने स्वयं को उस जमीन का असली रैयत दिखाने के लिए एक दस्तावेज प्रस्तुत किया था, जिसमें बताया गया है कि उन्नीस सौ बत्तीस में उसके पिता ने उक्त जमीन रैयतों से खरीदी थी। उसका पंजीयन कोलकाता रजिस्ट्री कार्यालय में कराया था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.